आइए आप लोग भी नाश्ता करने के लिए गर्मा गर्म चाय और खारी। हमारे बैंगलोर में इसको बॉम्बे सॉल्ट बोलते हैं और मुंबई में इसको खारी बोलते हैं। तो नाश्ता करते हैं। बच्चे जो है स्कूल दोनों गए हैं, झटझट काम बहुत सारे हैं। यहाँ पर बन रही है मेरी दाल, ये बड़ी दाल के।
यहाँ पर बन रहा है खुशका, अनियन, प्याज, टोमेटो और बीन्स, गाजर सब ऐड करके। तो चलिए बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए चावल रेडी हो गया है और मेरे घर में जब इस तरह से हम लोग चावल बनाते हैं ना, बच्चों को बहुत पसंद है। लॉट्स ऑफ वेजीज जिसमें मैं सब डालती हूँ। तो यहाँ पर बटाना वगैरह था नहीं, कोई लाने वाला नहीं था, तो मैंने सोचा कि चलिए मैं गाजर और बीन्स, टमाटो, अदरक, लहसुन यही सब डाल के बना लेती हूँ। तो आज के ब्लॉग में जो भी जितना होगा मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। बने रहिएगा ब्लॉग में, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ पर देखिए जी, अब मैं चने की दाल बना रही हूँ, तो दाल भी बन गई है। तो पहले नहा के आते हैं, फिर आगे का काम हम लोग करेंगे, क्योंकि इतना हाफ डन तो कुकिंग हो ही गई है।
Assalamualaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे और आप लोगों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बेहतर हैं। तो आप लोगों ने सुबह से देखा मैं कुकिंग वगैरह थोड़ी थोड़ी तैयारियां कर रही थी। अभी मैं नहा के फ़ारिग हुई हूँ और हम लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट की तरफ। बच बच्चों का इंतज़ार है, बच्चे जैसे ही स्कूल से आ जाएंगे हम लोग फ़ौरन निकल जाएंगे। तो बने रहिएगा व्लॉग में, आ, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आपको। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको क्या अच्छा लगा और क्या नहीं अच्छा लगा। वैसे बोल के फ़ायदा नहीं है, आप लोगों को कमेंट करना नहीं है। तो चलिए कमेंट ना सही, थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिएगा। और तो चलिए बच्चे आ जाते हैं, फिर मैं बच्चों से मिलाती हूँ और फिर हम लोग जो है आ, निकलते हैं एयरपोर्ट के लिए।
तो जाने से पहले मैंने दाल बना लिया, मैंने खुशका बना लिया, मैंने कीमा अभी रखा है बनने के लिए हरे मसाले में। तो मैंने सोचा जब तक बच्चे आ रहे हैं, आने से पहले मैं उनके कपड़े निकाल लेती हूँ। तो मैंने अंशरा का यहाँ पर इंडियन आउटफिट निकाला है, chikankari top with tunic pant, और मैंने हमज़ा को फॉर्मल ड्रेस निकाला है, because बैठ के ही जाना है, बैठ के ही जल्दी आना है, मतलब सिर्फ ट्रैवल ट्रैवल ही रहेगा, तो बहुत ज़्यादा हैवी पहना के मैं क्या करूँगी उन लोगों को। तो जब तक हमज़ा के पैंट में आयरन नहीं था तो मैं कुकिंग के साथ साथ जो है ना ये सारे काम भी सहते करते जा रही थी। करना तो मुझे ही, सुस्ती करके क्या करूँगी, तो जल्दी निकलना भी था, लेट ना हो जाए, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलिए करो। हम जब से गए इसके अब्बा, तो मैंने उनके कपड़े वॉश करके रखी थी, आयरन नहीं कराया, तो मैंने यहाँ पर उनके भी सारे कपड़े आयरन कर दिए और जमा भी रही थी साथ साथ।
तो अंशरा हो गई है रेडी और मैं अंशरा का फुल लुक आपको दिखाती हूँ। मैंने अभी आपको ड्रेस दिखाया था ना, इसने कैरी कर लिया है। तो चलिए हम लोग जाकर आते हैं।
तो बच्चे आ गए, अंशरा ने यहाँ पर चेंज वगैरह कर ली, मैं किचन में आ गई फाइनल गैस वगैरह बंद करने के कुछ रह ना जाए, तो बस वही सब मैं कर रही थी यहाँ पर।
आराम से आराम से, थोड़ा थोड़ा। तो इन लोगों ने स्नैक्स बाय किया है। अंशरा ने तो सलाम दुआ कर ली, लोग रेडी है एकदम। तो चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं, आके मिलते हैं।
तो गाड़ी आ गई और बच्चे दोनों उतर के जाके बैठ गए हैं। मैं भी घर घर लॉक करके बस आ, निकल रहे हैं हम लोग। और बच्चे तो इतना ज़्यादा खुश है अब्बा आ रहे हैं करके, ख़ास करके अंशारा वो अपने फादर के बहुत ज़्यादा क्लोज़ है। और वैसे भी बेटियां जो है ना बाप के बहुत ज़्यादा करीब होती हैं। अल्लाह के नबी के दौर से ये चल रहा है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने अब्बा के बहुत करीब थी, यानी हमारे प्यारे हबीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बहुत थी। तो ये दस्तूर वहीं से चला आ रहा है। तो अंशरा भी अपने अब्बा के बहुत क्लोज़ है और वो ज़्यादा दिन के लिए नहीं गए थे, वो दस दिन थे, मतलब हाँ दस दिन पूरा पूरा, और ग्यारहवें दिन वो रिटर्न आए थे। एक्चुअली वो अपने घर गए थे। और तो हम लोगों ने सोचा कि चलो चलो कभी भी वो आते हैं तो मतलब हम लोग आते हैं तो वो हमेशा हमको लेने आते हैं। तो इस बार मैंने सोचा कि चलो हम उनको लेने जाते हैं, उनको सरप्राइज़ देते हैं। तो स्किप नहीं करना। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आप लोगों को ऑल नोटिफिकेशन रिसीव हो। तो ये हमारे बैंगलोर का एयरपोर्ट है, ये डोमेस्टिक है, इंटरनेशनल बाजू में है। तो अभी तक तो कोई इंटरनेशनल से नहीं गया, एज सुन इंशाल्लाह मैं ही जाऊंगी, मैं ही प्लान कर रही हूँ, बस अल्लाह मुझे बुला ले बहुत जल्दी। तो जो है ये एयरपोर्ट है बाहर का, तो मैं आप लोगों को थोड़ा थोड़ा लुक दिखाते चलूँ एयरपोर्ट का। वैसे तो आप लोगों ने मेरे ब्लॉग में बहुत बार बैंगलोर का एयरपोर्ट देखा होगा, जब अभी मैं मुंबई गई थी तब देखा होगा, अभी फिर रिसेंटली कुछ महीने पहले भी देखा होगा, लेकिन नाइट का आप लोगों को कम देखने मिला है, डे टाइम में ज़्यादा देखने मिला है। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पर थोड़ी देर रुके, हम लोग पहुँचते इतना ज़्यादा ट्रैफिक था, तो हम लोग जब पहुँचे तो हस्बैंड आ चुके थे, वो आके बाहर खड़े थे, बस हम लोगों ने उनको पिक किया और उसके बाद में उनको बिठाए और हम लोग फ़ौरन निकल गए वहाँ से। तो बच्चे लोग जैसे स्कूल से आए, ऑलरेडी हम लोगों को घर से निकलने पाँच बज चुके थे, पौने पाँच हो गए थे उस दिन। तो हम लोग जो है ना जल्दी ही निकल गए थे और फिर कुछ खाया नहीं था, वही आपने जो स्नैक देखा हम लोगों ने बस वही बाय किया था। उसके बाद हम लोग जो है ना रिटर्न आने के टाइम पे हम लोगों ने एक डोसा खाया और अच्छी वाली चाय पी। तो बच्चे भी भूखे थे और ये भी सुबह जल्दी निकले थे तो इन्होंने भी कुछ नहीं खाया। तो ये सामने आप लोग जो देख रहे हैं ना, मैं जूम करके दिखा रही हूँ, ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट था।
जब एयरपोर्ट एरिया ख़त्म होता है आगे आएंगे तो यहाँ पर इस तरह से जो है ना बहुत सारी होटलें हैं लाइन बाई लाइन। तो यहाँ पर हम लोग रुके डोसा खाने के लिए, पानी पिया, डोसा खाया। तो यहाँ पर जो है देखिए गर्मा गर्म सा जो है ना मेरा मसाला डोसा आ चुका था। आप लोग भी आइए खाने के लिए। तो डोसा खाने के बाद में मैंने एक अच्छी वाली चाय पी, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, चाय के बिना तो चलता नहीं है। तो मैंने यहाँ पर जो है ना डोसा खाया, चाय पिया। उसके बाद में हम लोग निकले घर की तरफ। और अल्लाह अकबर, इतना ज़्यादा ट्रैफिक। हम लोग घर आए I think ten O clock हो चुके थे, यहाँ पर नाइन फोर्टी फाइव हो गए थे I think so forty five या फिफ्टी हो गए थे ट्रैफिक के वजह से। तो जो भी होगा इंशाल्लाह घर आके मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी, आज तो नहीं लेकिन कल। रात में आने के बाद में मैं जैसे मैंने कीमा भूना नहीं था, मैंने कीमा को भूना तो इन्होंने मना कर दिया कि मैं खाना नहीं खाऊंगा, बच्चे भी खाना नहीं खाए, मैंने भी थोड़ा सा दाल चावल खाए और सो गए। तो हस्बैंड कुछ कुछ वहाँ से मिठाई लेकर आए थे, गाजर का हलवा लेकर आए थे और ड्राई डेट्स का हलवा लेकर आए थे और गुजिया लेकर आए थे, सब थोड़ा ही थोड़ा लेकर आए थे। मैंने इनको मना कर दिया था कि आप कुछ भी लेकर नहीं आना करके, ज़्यादा कोई कुछ खाता नहीं है तो सब वेस्ट हो जाता है, इसी वजह से मैंने उनको मना कर दिया था। और अभी अंशारा का सामने बर्थडे आ रहा है, तो अगर वो वहाँ से कुछ उसके लिए लेकर आते तो वो यहाँ अगेन उनसे कुछ ना कुछ मांगती, तो मैंने उनको मना कर दिया। तो उन्होंने मेरे लिए जो है ना एक एयरपोर्ट से ये टॉप बाय किया था। वो दिन ख़त्म हुआ, उसके बाद मैं अगेन आ जाओ तो तीसरे दिन का ये मैंने शूट किया है। शूट ना करने का वजह ये थी कि अंशारा को बहुत ज़्यादा फीवर आ रहा और बच्चे बीमार होते हैं तो फिर अपने जो है ना माओ को बिल्कुल भी नहीं छोड़ते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है ना बेडशीट, जुम्मा का दिन था तो मैंने बेडशीट चेंज कर दिया कि मशीन लगा देती हूँ। और आजकल मौसम भी ठीक नहीं चल रहा है, कभी धूप हो जाती है कभी बदली हो जाती है। कर्टन्स भी चेंज करने थे तो मैंने हमज़ा को बोला, मैंने यहाँ पर कर्टन्स निकाल दिए थे, मैंने हमज़ा को बोला कि बेटा आप कर्टन जब तक चेंज कर दो मैं मशीन लगा देती हूँ। तो मैंने मैं जब तक ये जो है ना यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर ढूंढ रहा था मेरे मशीन से, तो उस मैंने कपड़े वगैरह इकट्ठा करी मशीन लगाने के लिए, पर्दे वगैरह भी धोने थे। तो आज के ब्लॉग में इतना ही, इसके बाद जो आएगा ब्लॉग इंशाल्लाह प्रॉपर अच्छा वाला ब्लॉग आएगा। जो भी था शूट नहीं करने की वजह से, मतलब जितना मैंने शूट किया था आप लोगों के साथ में शेयर किया। तो एज सुन आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात हो।